Hey everyone, welcome back. आज की इस वीडियो में मैं आपके साथ कुछ important tips and tricks share करने वाला हूं कि कैसे आप अपकमिंग Republic Day sale में बेस्ट डील पा सकते हो, क्या कुछ पॉइंट्स हैं जो कि आपको ध्यान रखने हैं, क्या कुछ गलती आपको नहीं करनी है, इन सब चीजों के बारे में इस वीडियो में हम डिटेल में जानेंगे। तो वीडियो को आप एंड तक जरूर देखिएगा। अब इससे पहले कि हम आगे बढ़े, एक इंपॉर्टेंट अनाउंसमेंट है आप सभी के लिए। जैसे आप सभी को पता है, जब भी सेल आती है ऑलमोस्ट सभी प्रोडक्ट्स पर आपको डिस्काउंट और प्राइस ड्रॉप देखने मिलता है और इस वजह से कंफ्यूजन भी काफी ज्यादा क्रिएट होती है। तो इसी प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए मैं आप सभी के लिए इंस्टाग्राम पर अवेलेबल रहूंगा पूरे सेल के दौरान। तो आपका जो भी क्वेश्चन है, जिस भी प्रोडक्ट को लेकर आप कंफ्यूज हो, आप अपना रिक्वायरमेंट, आपका बजट मुझे सेंड कीजिए एंड then फिर हम मिलकर डिसाइड करेंगे कि आपके लिए कौन सा प्रोडक्ट लेना सही होगा। आईडी आपको इंस्टाग्राम की नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी एंड वीडियो को हम कंटिन्यू करते हैं। तो देखिए दोस्तों, Amazon Flipkart की जो सेल है एज you know 17 से शुरू हो रही है फॉर नॉर्मल यूजर, और अगर आप Amazon के प्राइम मेंबर हैं या फिर अगर आप फ्लिपकार्ट के प्लस मेंबर हैं तो आप सभी के लिए जो सेल है वो 16 से शुरू होगी, यानी 15 तारीख के रात के 12 बजे के बाद से ही सेल जो है वो आप सभी के लिए लाइव हो जाएगी। एंड पिछले कई सेल्स में मैंने ये खुद देखा है कि जो बेस्ट टाइम होता है प्रोडक्ट बाय करने का वो अर्ली एक्सेस के दौरान ही होता है, जो आपको अर्ली एक्सेस मिलता है, यानी 16 तारीख के यानी 15 तारीख के रात के 12 बजे के बाद जब सेल लाइव होगी उसी टाइम पर बाय करना बेस्ट होता है। बिकॉज मैंने ये देखा है और आपने भी ये नोटिस किया होगा कि जब 17 तारीख यानी नेक्स्ट डे नॉर्मल यूजर्स के लिए सेल लाइव होती है तो कई प्रोडक्ट्स पर जो प्राइजेस है वो बढ़ जाते हैं। जी हाँ, आपने बिल्कुल सही सुना। कुछ एक्सक्लूसिव प्रोडक्ट्स होते हैं, कुछ स्मार्टफोन्स होते हैं, लाइक अगर हम बात करें आईफोन्स की, कुछ स्मार्ट टीवीज होती हैं जिन पर आपको काफ़ी अच्छा डील मिल रहा होता है, और जब नेक्स्ट डे नॉर्मल यूजर्स के लिए सेल लाइव होती है उस दिन उसकी प्राइस थोड़ी सी और बढ़ जाती है। और अगर आप सोचते हो कि नहीं मैं आज नहीं बाय करूंगा, मैं सपोज 18 को बाय करूंगा, तो उस दिन आप नोटिस करेंगे कि यार प्राइस और बढ़ चुकी है। तो ये आपको देखने मिलने वाला है। अगर आपको नहीं पता है तो ये पॉइंट आप माइंड में रख के चलिए। तो बेटर यही होगा कि जिस दिन सेव सेल लाइव हो, जिस वक्त लाइव हो, उसी टाइम पर आप प्रोडक्ट बाय कर लीजिए, ताकि वो आउट ऑफ स्टॉक भी ना हो और इसकी प्राइस फिर से बढ़े भी ना। और ये स्पेशली होता है रेडमी के कुछ बजट टीवीज़ हैं, 32 इंच वाली जो टीवी है उस पर होता है जनरली 3-4 घंटे में टीवी आउट ऑफ स्टॉक हो जाती है, काफ़ी पॉपुलर है एंड रेडमी का ब्रांड वैल्यू भी काफ़ी ज़्यादा अच्छा है, तो इस वजह से जो है रेडमी के केस में देखने मिलता है। और भी बहुत सारे टीवीज़ है जो कि जल्दी आउट ऑफ स्टॉक हो जाते हैं, तो इसलिए मैं कह रहा हूँ कि सेल शुरू होने के पहले ही आप बाय कर लो, पहले मतलब स्टार्टिंग के आज में ही बाय कर लो। अब सवाल आता है कि यार मेरे पास तो प्राइम मेंबर सब्सक्रिप्शन है ही नहीं, मेरे पास फ्लिपकार्ट का प्लस मेंबरशिप प्लान है ही नहीं, तो क्या किया जाए। देखिए, अगर आप कोई बड़ा प्रोडक्ट लेने वाले हो, कोई महंगा प्रोडक्ट लेने वाले हो और आपके लिए डिस्काउंट इंपॉर्टेंट है, तो मैं आपको सजेस्ट करूंगा, अगर सपोज वो Amazon पर अवेलेबल होने वाला है तो मैं आप सभी को सजेस्ट करूंगा कि आप Amazon का 1 मंथ का प्राइम सब्सक्रिप्शन ले लें।
जो वन मंथ का प्लान है Amazon का वो आपको आई थिंक 179 का पड़ता है। और अगर आपकी एज 18 से 24 के बीच में है और अगर आप अपना आईडी प्रूफ जो है वो Amazon पर सबमिट करते हैं 15 डेज़ के अंदर, तो आपको 90 रुपीज़ जो है वापस से कैश बैक के तौर पर मिल जाते हैं। तो उतना ज़्यादा महंगा नहीं है। और अगर आप कोई टीवी वगैरह लेने वाले हो तो हार्डली आपको यहाँ पर सिर्फ 179 देना पड़ेगा और उसमें आपको सेल का एक्सेस मिलेगा, वन मंथ तक आपको फ्री डिलीवरीज मिलेंगी और आपको प्राइम वीडियो का भी एक्सेस मिल जाएगा, प्राइम म्यूजिक का भी एक्सेस मिलता है। तो मेरे हिसाब से काफ़ी अच्छा प्लान है। और हाँ, एक बात याद रखना, अगर आपको आगे कंटिन्यू नहीं करना है तो याद से मंथ एंड होने से पहले प्लान को कैंसिल कर देना, नहीं तो वो फिर से रिन्यू हो जाएगा, फिर आपके पैसे कट जाएंगे, ठीक है। तो दो सौ रुपये भी नहीं लगते यहाँ पर Amazon के लिए। तो अगर आप कोई बड़ा प्रोडक्ट लेने वाले हो आप ले सकते हो। हाँ, नीचे जो प्राइम मेंबर सब्सक्रिप्शन का लिंक है वो मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ, तो उस लिंक पर क्लिक कीजिए, वन मंथ का प्लान सेलेक्ट कीजिए और बाय कर लीजिए, वो आपके लिए सही रहेगा, आपको अर्ली एक्सेस में डिस्काउंट अच्छे मिल जाएंगे। अब बात करते हैं फ्लिपकार्ट की। फ्लिपकार्ट का जो प्लस मेंबरशिप प्लान है, आ, ये खरीदा नहीं जा सकता, इसे आप पे करके नहीं खरीद सकते, यहाँ पर आपको कमाना पड़ता है, मतलब आपको शॉपिंग करनी पड़ती है। जितना ज़्यादा आप शॉपिंग करेंगे उतना ज़्यादा आपको पॉइंट्स मिलेंगे। तो यहाँ पर आपको सुपर कॉइन्स मिलते हैं फ्लिपकार्ट के, तो वो अगर सफिशिएंट होंगे तो ही आपको प्लस मेंबरशिप मिलेगा, नहीं तो नहीं मिलेगा। तो मेरे पास तो मेरा जो था वो एक्सपायर हो चुका है, लेकिन यहाँ पर जैसे कि आप स्क्रीन पर देख सकते हैं, जब आप सेल का पेज ओपन करेंगे तो यहाँ पर नीचे आपको देखने मिलेगा you have a ticket one day early access. Sorry, मैंने ऑलरेडी ले लिया है, तो ये जो पोर्शन है ना यहाँ पर आपको देखने मिलेगा और यहाँ पर बाय नाउ का ऑप्शन दिखेगा। कुछ तो ऐसा आता है यहाँ, मतलब एग्जैक्टली क्या वर्ड्स तो मुझे पता नहीं है, बट ये वाला सेक्शन पे अगर आप क्लिक करोगे ना तो यहाँ पर आप जो है अर्ली एक्सेस का टिकट बाय कर सकते हो सिर्फ 50 सुपर कॉइन्स में। तो अगर आपने पहले भी फ्लिपकार्ट से शॉपिंग करी होगी तो आपके पास 50 कॉइन्स तो एटलीस्ट होंगे ही, तो आप उन पच्चीस पचास कॉइन्स से यहाँ पर जो सब्सक्रिप्शन है वो ले सकते हो। तो मुझे यहाँ पर एक दिन का अर्ली एक्सेस मिल चुका है, आपको भी मिल जाएगा। आज पता नहीं मैं इतनी गड़बड़ क्यों कर रहा हूँ बोलने में, ठंडी इतनी है ना, क्या करो, जवान जो है ना फ्रीज जा रही है मेरी। ओके, तो आई होप ये फ्लिपकार्ट वाला भी क्लियर हो चुका होगा। तो मैंने भी यहाँ पर फिलहाल वन डे का ले लिया है, तो इसलिए मेरे स्क्रीन पर दिखा रहा है कि मेरे पास वन डे का अर्ली एक्सेस का टिकट है। तो आप इस जगह पे क्लिक करके जो है वो बाय कर सकते हो, ठीक है। ये प्रॉब्लम तो सॉल्व हो चुकी है। अब बात करते हैं हम उन लोगों की जो लोग टीवीज या फिर अप्लायंसेस बाय करने वाले हैं इस सेल के दौरान। देखिए, जब आप बाय करेंगे ना तो आपको Amazon या फिर फ्लिपकार्ट जो है कई कई बार एक्सटेंडेड वारंटीज भी सजेस्ट करते हैं। तो क्या वो एक्सटेंडेड वारंटीज लेनी चाहिए या फिर नहीं? देखिए, जितने भी मार्केट में थर्ड पार्टी प्रोवाइडर्स हैं एक्सटेंडेड वारंटीज के, उनका जो रिकॉर्ड है वो उतना ज़्यादा अच्छा नहीं है। मतलब आप कह सकते हो काइंड ऑफ 60-40 का उनका रिव्यू, मतलब 40% चांसेस है कि आपको अच्छी सर्विस वो दे देंगे एक दो साल के बाद, और 60% चांसेस है कि आपको अच्छी सर्विस नहीं मिलेगी। तो क्या लेना चाहिए एक्सटेंडेड वारंटी? देखिए आंसर है येस, लेकिन अगर आपको वो कम प्राइस पर देखने मिले। पिछले कई सेल में मैंने खुद देखा है कि जो ये एक्सटेंडेड वारंटीज वाले प्लान्स होते हैं वो काफ़ी सस्ते में मिलते हैं। लाइक अगर आप एक 55 इंच की टीवी ले रहे हो और आपको फ्लिपकार्ट सजेस्ट करता है एक एक्सटेंडेड वारंटी जिसकी कीमत सिर्फ पाँच सौ रुपये या फिर सात सौ रुपये के आसपास है, देन उस केस में वो बाय करना मेरे हिसाब से एक सही डिसीजन होगा, बिकॉज एक साल के बाद अगर आपकी टीवी खराब होती है तो एटलीस्ट आपके पास एक ऑप्शन तो होगा, और अगर आप लकी हुए तो आपको सर्विस मिल जाएगी और आप रिप्लेस वगैरह करवा सकते हो या फिर रिपेयर करवा सकते हो। नहीं हुआ तो ज़्यादा आपके पैसे वेस्ट नहीं होंगे। तो अगर आपको सस्ता प्लान मिल रहा है, सस्ते में मिल रहा है, डिस्काउंटेड प्राइस पर अगर आपको एक्सटेंडेड वारंटी मिल रही है, तो बेटर है कि आप बाय कर लो, बिकॉज वहां पर आपके ज़्यादा पैसे नहीं जा रहे। हाँ, लेकिन ज़्यादा पैसे पे करके, दो तीन हज़ार रुपये पे करके कोई भी मतलब नहीं है। अलग अलग ब्रांड्स आते हैं, ऑन साइड गो और बहुत सारे हैं, बट उनका रिकॉर्ड जो है उतना अच्छा नहीं, तो ज़्यादा पैसे देने की ज़रूरत नहीं है। कम प्राइस में मिले तो वेल एंड गुड, आप बाय कर सकते हो। तो ये थे कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स जो कि आपको ध्यान रखने चाहिए ताकि आप एक बेस्ट डील ले सको, बेस्ट प्राइस ले सको इस सेल के दौरान। बाकी सेल जब शुरू होगी तो मेरा डिटेल वीडियो भी आएगा, बाकी इंस्टाग्राम पर भी मैं अवेलेबल हूँ। बस आज के लिए इतना ही, मिलता हूँ मैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए टाटा बाय बाय सायोनारा।